हेलो फ्रेंज वेलकम तू डॉल्फिन अप्लाइंस चैनल आप सभी का खुब-खुब स्वागत है हमारी यूट्व चैनल में दोस्तो हमने बहुत सारी वीडियो सुगर केन काटकी डाली हुए लेकिन हमारे बहुत सारे वीवर्स बहुत सारे सस्क्राइबर ने डिमांड कर र शूगर केन मसीन कूलिंग सिस्टम में उसकी लाइनिंग में पड़ा रहता है जूस उसके लिए वह काला पढ़ जाता है और कस्टमर को काला देना पड़ता है तो इसमें हमने अपग्रेड करके वह चीज ना हुए वह प्रब्लम ना हुए उसके लिए अदर ओप्रेंजिस करके हमने इसके अंदर ओनलाइन चिल्लर डाला हुए दोस्तो ओनलाइन चिल्लर मतलब कि आपने जैसे गन्ना डाला सिद्धा ओनलाइन चिल्लिंग होके सिद्धा लाइनिंग में आ जाएगा इसके अंदर लाइनिंग में पड़ा नहीं रहेगा जूस दोस्तो तो पूरा क सबसे पहले हम बताते आते हैं दोस्तों के हम पूरी स्टीनले स्टील से सुगर के मशीन बनाते हैं काट उसकी पूरी कोई भी जगा पर एमेस या लोहाया यूज नहीं करते दोस्तों ठीके और यह सुगर केन मशीन में हमने टोटल दो कॉंसेप्ट दिये दोस्तों एक तो ओनलाइन चीलिंग सिस्टम हाला सुगर केन का जूस एकदम ठंडा और नेक्चरल आप जैसे इसमें ग तो आपके पास एक एक एक्स्टा स्कॉप है यह सानी के खाली गन्य के जूस का ही आप बिजनेस कर रहे हो आप मिक्सर जूस का काम कर रहे है इसके अंदर मिक्स जूस का काम कर रहे है कोई ओरेंज जूस मांगता है तो ओरेंज जूस के लिए हमने हैंड ओपरेट मशीन दे यह सुगर केन की 1.5 HP मोटर वाली मार्किट में जो मिलेगी आपको 0.5, 0.7 या 0.8 HP वाली मोटर मिलेगी जिससे क्या होगा कि कोई भी बड़ी साइच का अगर गन्ना है तो मशीन रुख जाएगा या आवाज करने लगेगा इसमें आप एक साथ दो गन्ना डालेंगे तो भी मशीन रुखेगी नहीं आपकी फूल पिकव एन फूल पावरफुल मशीन है ठीक है दोस्तों और इसमें हमने यहां पे एक स्कॉप बना दिया है जिसमें क्या होता है दोस्तों के सुगर के निया यह वरिंजूस का आप काम करेंगे तो थोड़ा चिकना पन होगा बिजनेस में चिकना लगेगा तो उसके लिए हमने यहां साफ सूप करने के लिए ट्र तो आप इसको चिकनापन भी इसको सपाई इजी ली अपने यह मसीन के अंदर ही कर सकते हो एक बटन दबाने से बंद हो जाता है बटन स्टार्ट करो के तो स्टार्ट हो जाएगा तो सबसे पहले मैं आपको इसमें जे औरेंज का जो जूस निकाल के बताऊँगा जो हमने यह अगर को अगर आपको पूस कर देना है इसे आपको इसमें आप ओरेंज है मूसम भी है अनार है निम्बू है उन सबका जूस निकाल सकते हो दोस्तों इसमें से आप उसके बाद हम आपको गन्ने का जूस का भी निकाल के बताएंगे कि गन्ने का जूस कैसे निकालना है उसमें निम्बू कैसे डालना है अगर आदू है अद्रक है फुदीना डालना है तो अब फुदीना कैसे डालना है वो सक चीज आप उसके अंदर से मोडिफाइ करके कैस से निकलना है वो हमें वीडियो के अंदर पूरी जान करें आपको देने वाले दोस्तों यह आप देख सकते हैं दोस्तों ओरेंज का जूस हमने निकला है आप इसे बावल में निकाल के कस्टमर को डारेक्ली सव कर सकते हो दोस्तों यह आप देख सकते हैं दोस्तों यह नेच्रल जूंस निकला इसके अंदर से दोस्तो जो भी आपके पास customer requirement करता है तो आप उसको औरेंज का मुसंबी का दानम का नीमू का ऐसे जूंस निकाल जबते हो दोस्तो इसमें से ठीके अभी हम आपको इसमें डिटेल देंगे सुगर केन का सुगर केन का जूंस कैसे निक अब देख सकते हैं अब जो जूस निकले गए जीरो के टेंपरेचर से अभी हम मशिन को स्टार्ट करेंगे मशिन स्टार्ट हो चुकिए हैं यहां पर देख सकते हैं अभी अगर आपको इसमें आदू डालना है तो आमने यहां पर अद्रक रखा हुआ है अब देखिए अद्रक डालना है तो इसमें आप अद्रक इसे डाल सकते हैं पूरा चला गिया उसके अंदर अगर निमू डालना है थोड़ा सा लाइम भी डाल सकते हैं इसके अंदर आप उसके बाद ए गंणा हम डालेंगे इसके अंदर दोस्तों आप देखिए जराबी छोड़ देना है आपको रुकना नहीं है इसमें ये चला गिया देखिए अगर एक साथ दो गन्ना डालना है तो भी आप डाल सकते इसमें जिससे मैंने आपको पहले बताया एक साथ दो गन्ना डालना है तो आप इसको आप देखिए दोस्तो एक साथ दो गन्ना चला गिया मशिन रुखेगा नहीं जरा भी आप देख सकते हैं दोस्तो यह पुरा फिनिस हो गिया अब भी हम इसके अंदर से जूस निकालेंगे इसमें से गन्ने का यहाँ पे हमने बटन दिया गिया है जो भी जितना भी आपको गलास रखते हो तो यहाँ से बटन दबाना है आपको यह बटन दबाएंगे तो स्टार्ट हो जाएगा इसमें से अब देखिए यह दो हेट डियागी अगर आप बिजनेस फास्ट है इस पीड से बिजनेस कर रहे है तो यहाँ पर दो हेट दिया गिया इसके अंदर अलग-अलग हेट से आप काम कर सकते हैं इसके अंदर यह जूंस भर जाने के बाद एक बार पूस कर देना है बंद हो जाएगा अब यहाँ दूसरा गलास निकालेंगे यह आप देख सकते हो ज़रा भी इसका कलर चेंज नहीं हुआ है पूरा ग्रीनरी कलर है आप देखिए दोस्तों पूरा चील्ड और ठंडा होके निकला इजूंस इसमें से यह आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर लाइटिंग पर मैं रख रहा हूँ इसको यहाँ पर यह पूरा ग्रीन एकदम ग्रीन जूस निकला इसके अंदर से जरा भी कलर चेंज नहीं हुआ है और एकदम चील्ड है जूस इसके अंदर गर्मियों के मौसम में भी आप कस्टमर को सेल करें हैं इसमें ऐसा बूंद भी डाला BY नहीं डाला हुआ और एक पिच्पी अईस निया निकला स्प्लीफ इनने चलिटे अगर आपना है। यहां लौट अपने अपर्छन ऐंद दा से पूरा जूस निकालेगा इसको थोड़ा पूच करना इसले चला जाएगा और इसके अंदर जूंस होगे सीधा चीलिंग सिस्टम में चला गिया मिक्चिंग होगे यहां से निकल जाएगा दोस्तों इसके बाउल के अंदर से ठीक है तो यहां पे हमने इसका वेश्टेज ट्रे भी दिया गया है जो भी कचरा इसके अंदर से निकलेगा दोस्तों यहां पे ट्रे दिया गया है वेश्टेज आप देख सकते हैं पूरा वेश्टेज है और इसका हाल देखिए दोस्तों क्या हुआ है यह पूरा ट्रे इसका आप देखिए इसका 97% क्रशिंग है इसका दोस्तों आप देखिए पू इसको वापिस अपको भुख़ जाता है तो इसको वेश्ट करके वापिस इसके णदर ढल देना है है आपको ये वापिस अदर चला जाए गाए दोस्तों ना तो कोई जढ लगने का इसमें दिखकत आए गा ना को इसमें धिककत आएगा पूरा हर एक जगा पे यमने इस टील dado लोहया यह मेस यूज़न नहीं किया दोस्तो तो आज की तारिख में बहुती बढ़िया और हन्टेट परशेंट सक्सेस्फुल मशिन है और मैं आपको ग्रेट की भी बात कर दूं इसके मुनाफे की भी बात कर दूं अगर चिलिंग सिस्टम इसमें जो कंप्रेसर भी डाला है safer is के अंदर और इसका प्राइजिंग की बात कर दूमें आपको एक किलो गन्ना आप यूज्स करते हो के अंदर एक किलो गन्ने के अंदर साले साथ सो से आठ सो गराम जूस निकलेंगा इसमें से दोस्तों अगर हमने यहां पर काउंट किया तो यहां पे 10 रुपे किलो के हिसाब से गन्ना मिलता है हमारे यहां पे एक किलो 10 रुपे के गन्ने के अंदर आप 200-200 ml के तीन गलास बर सकते हो इसे 200-200 ml के तीन गलास ठीक है एक गलास बनाने का खर्चा आपको 3-3 रुपे में नेच्छरल चील्ड विट चीलिंग सिस्टम तो इसमें कस्टमर डायरेक्ली आपसे एफेक्ट होगा कि उसके सामने गन्ना डाला और यहां से अपने बटन निकाल के दे दिया इसमें कोई भी किसी का हाट टच नहीं हुआ है कुछ भी नहीं हुआ है सिधा ले क्लीन तू क्लीन आपको पीने के लिए रेडी हो जाएगा दोस्तो तो आज की तारिक में सबसे सक्सेस्पुल मशीन है दोस्तो यह मशीन की ज़्यादा डिटेल्स ज़्यादा जानकरी के लिए आप हमारी कंपनी के नंबर पर डायरेक्ली कॉंटेक्ली कर सकते हो दोस्तो हमारी कंपनी का नंबर वीडियो के नीचे बिलिंकिंग हो र दोस्तो प्राइजिंग जाने क्या ओफर है क्या डिसकाउंट है कितने दिन में डिलेवरि रहेक जानकर याप काउंटेक्ट करके ले सकते हो दोस्तो और अगर आप हमारी चैनल को सबस्क्राइब कीजिए दोस्तो इसे हम नहीं नहीं बिजनेस आइडिया आपके सामने ले किया आते हैं जो एकदम नहीं आइडिया रहते हैं एकदम नहीं नेचरल आपके एरिया आपके सीटी में ऐसा बिजनेस कहीं पर भी नहीं होगा आप अगर करेंगे तो first होगे जो अपने city में ऐसा काम कर रहे हो ऐसा business कर रहे हो दोस्तो वीडियो आपको पसंद आई है तो एक बाद like जरूर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूले दोस्तो thank you for watching और वीडियो